Drishya success academy online classes में एक बार पुनः आपका स्वागत है। मैं vishal sir एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि मैं लगातार अपने जूनियर supertet अंग्रेजी के स्टूडेंट्स के लिए वीडियोस दे रहा हूं और अब तक हम लोग रोमांटिक एज में आ गए थे और चौसर साहब से मैंने स्टार्ट किया था। चौसर साहब से कनेक्टेड सभी मैंने वीडियोस दिए आपको, विलियम शेक्सपियर साहब से कनेक्टेड वीडियोस दिए, उसके बाद मिल्टन साहब से कनेक्टेड वीडियोस दिए। फिर हम लोग रोमांटिक एज जब हमने शुरू की तो रोमांटिक एज में विलियम वर्ड्सवर्थ साहब जो मोस्ट डोमिनेटिंग पोइट हैं आपके रोमांटिक एज के, उनसे कनेक्टेड मैंने वीडियोस दिए हैं। उसके बाद आज मैं रोमांटिक एज के एक और बहुत महत्वपूर्ण पोइट जिनका नाम है पर्सी वाइसे शैली, जिनको कि हम शॉर्ट में P.B.Shelley के नाम से जानते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको P.B.Shelley से कनेक्टेड जो उनकी बायोग्राफी है, जो उनके जीवन के महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं, उनको बताऊंगा। आप ध्यान रखिएगा, इन पॉइंट्स में से ही क्वेश्चन बनते हैं। अब तक मैंने वर्ड्सवर्थ साहब के जितने भी वीडियोस दिए हैं, शेक्सपियर साहब के दिए, उनमें आपने देखे मैक्सिमम क्वेश्चन जो हैं वो उनकी लाइफ और उनके वर्क से पूछे जाते हैं। आज मैं आपको ल-, अभी इनके, अ, बायोग्राफी बता रहा हूँ, जीवन परिचय से संबंधित करा रहा हूँ, और उसके बाद मैं इनका वर्क का एक वीडियो दूंगा और उसके बाद शैली साहब से कनेक्टेड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनका वीडियो लेकर आऊँगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो। लिखा हुआ है पर, अ, P.B.Shelley 1792 टू 1822, यानी कि 1792 में इनका जन्म है और 1822 में इनकी डेथ है, यानी कि 30 ईयर लगभग इनका लाइफ स्पान है। तो बर्थ की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो बर्थ में देखिए लिखा है fourth August 1792 at Field Place near Horsham, West Sussex, England. यानी कि शैली साहब का जन्म 4 अगस्त 1792 को फील्ड पैलेस, फील्ड प्लेस नामक स्थान जो कि हॉर्शम के पास है, वेस्ट ससेक्स एरिया है इंग्लैंड का, वहाँ इनका जन्म होता है। कब होता है? 4 अगस्त 1792 को फील्ड प्लेस नामक स्थान पर, जो कि हॉर्शम के पास है और इंग्लैंड का वेस्ट ससेक्स एरिया पड़ता है। नेक्स्ट अगला पॉइंट है इनका डेथ। डेथ इनकी कब होती है? 8 जुलाई 1822 on the gulf of Spezia. देखिए ब-, शैली साहब की डेथ जो है वो नेचुरल डेथ नहीं थी। शैली साहब की डेथ एक एक्सीडेंटियल डेथ थी। और जैसे लिखा है 8 जुलाई 1822 on the gulf of Spezia, यानी कि स्पेजिया की खाड़ी में इनकी नाव पलटने से इनकी मृत्यु हो गई थी। तो इनकी, आ, डेथ जो है वो एक्सीडेंटियल डेथ है। अब हम लोग बात करते हैं पेरेंट्स की। तो लिखा है the eldest illegitimate son, the eldest legitimate son of sir Timothy Shelley. इनके पिता का नाम जो था वो था सर टिमोथी शैली और ये एक बिग मेंबर थे पार्लियामेंट ऑफ हॉर्शम के, यानी कि एक आप कह सकते हैं कि एक प्रेस्टिजियस परिवार में इनका जन्म हुआ था। और इनकी माँ जो थी उनका नाम था एलिजाबेथ पिलफोर्ड, जो कि ससेक्स के एक लैंड ओनर की पुत्री थी। पेरेंट्स में फिर से समझ लीजिए, ये सर टिमोथी शैली के बड़े पुत्र थे और, और टिमोथी शैली क्या थे, ये बिग मेंबर थे पार्लियामेंट फॉर हॉर्शम के। और इनकी जो पत, आ, मतलब जो इनकी माँ जो थी, यानी कि टिमोथी शैली की वाइफ एलिजा और ये इनकी माँ, वो क्या क्या उनका नाम था एलिजाबेथ पिलफोर्ड और वो ससेक्स के लैंड ओनर की पुत्री थी। Now the next one is education. तो एजुकेशन में क्या है इनका, in 1802 he entered the Sion House Academy Brentford Middlesex. इनकी शुरुआती शिक्षा जो है वह सियोन हाउस एकेडमी में हुई, जो कि कहाँ पड़ता है, ब्रेंटफोर्ड मिडिलसेक्स में, ठीक है ना। In 1804 Shelley entered Eton College. 1804 में शैली साहब एटन कॉलेज में प्रवेश लेते हैं, where he acquired the nickname Mad Shelley. देखिए, एक निकनेम मिल्टन साहब का मैंने आपको पढ़ाया था लेडी ऑफ द क्राइस्ट, ठीक, तो एक निकनेम शैली साहब का भी है और इनका निकनेम था मैड शैली। उसका कारण ये था कि ये बहुत झगड़ालू किस्म के थे, इनकी किसी की अपने साथियों से बनती नहीं थी, इसलिए इनके साथियों ने इनका नाम रखा Mad Shelley. On tenth April 1810 he matriculated at University College Oxford. Spouse, अगर इनके विवाह की बात करें तो उन्होंने दो इनकी वाइफ हैं, हैरियट बेस्टब्रूक और मैरी गॉडविन। क्या क्या नाम है? हैरियट बेस्टब्रूक और मैरी गॉडविन। अब देखिए नेक्स्ट आपका लिखा है इस सर्वे ऑफ ऑथर्स लाइफ। इसमें मैं क्या करता हूं, इनके जीवन के जो महत्वपूर्ण पॉइंट हैं उनको दर्शाने का प्रयास करता हूं। तो लिखा है पहला, पहला हम ले सकते हैं Shelley one of the romantic poets of younger generation. Romantic era जो है, रोमांटिक एज है अंग्रेजी साहित्य का, उसके यंगर जनरेशन के ये पोइट हैं। Is best known for his lyrics and revolutionary spirit, और इनकी पहचान इनके लिरिक्स के कारण है और इनकी रिवॉल्यूशनरी स्पिरिट के कारण इनकी पहचान है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आपका सेकंड पॉइंट जो है इनकी सर्वे ऑफ ऑथर्स लाइफ में, तो देखिए सेकंड पॉइंट में लिखा हुआ है In 1804 he began his study studies at Eton College. 1804 में ये अपना अध्ययन आरंभ करते हैं एटन कॉलेज में, द बॉयज बोर्डिंग स्कूल, जो कि क्या नाम है, द बॉयज बोर्डिंग स्कूल में, एटन कॉलेज के बॉयज बोर्डिंग स्कूल में ये अपना एजुकेशन लेना स्टार्ट करते हैं 1804 में। अब इनके बारे में जैसे मैंने कहा कि इनका निकनेम था मैड शैली, तो उसके संबंध में मैंने लाइन लिखी है, he was mercilessly bullied by his classmates for his eccentric ways and dainty appearance. भैया इनके जो साथी थे उनके प्रति ये बड़े मर्सीलेस थे और बड़े ही आप कह सकते हैं सनकी स्वभाव के थे, और इनका अपीयरेंस भी कैसा था, डेंटी अपीयरेंस था साहब इनका। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, third point, on tenth April 1810 he enrolled at University College Oxford. उसके बाद ये जब यहां से निकले एटन कॉलेज से, उसके बाद 10 अप्रैल 1810 को <coughs> सॉरी 10 अप्रैल 1810 को इनका एनरोलमेंट होता है, एनरोल्ड होते हैं ये यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफोर्ड में साहब। इनकी ये कॉलेज में तो पहुंच गए, यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ ऑक्सफोर्ड में इनका एनरोलमेंट भी हो गया, एनरोल्ड भी हो गए ये, लेकिन he was indifferent towards his studies. ये इनको पढ़ाई करने में मन नहीं लगता था, ये इंडिफरेंट रहते थे अपनी स्टडीज से और बेयरली अटेंडेड क्लासेस, और इस कारण से भैया अपनी क्लासेस भी ये बहुत कम अटेंड किया करते थे, ठीक है साहब। इसके बावजूद भी he wrote his first novel Zastrozzi and books of suggestive poetry. लेकिन यहीं पढ़ते समय इन्होंने यूनिवर्सिटी कॉलेज के स्टूडेंट के रूप में इन्होंने जेस्ट्रोजी नामक अपना पहला नॉवेल लिखा और कुछ पोइट्रीज भी लिखी। विशेष ध्यान रखना, which was the first novel of Shelley and the answer is Zastrozzi. Z A S T R O double Z I लिखा हुआ है। जेस्ट्रोजी जो है वो इनका पहला नॉवेल है साहब, ठीक है ना। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट आपका आता है, इन 1811, 1811 में he published his second Gothic novel Saint Irvyne. ठीक है साहब, कौन सा नॉवेल? सेकंड। पहला कौन सा हो गया? जेस्ट्रोजी। दूसरा नॉवेल क्या था? सेंट इरविन। और ये क्या था? एक गॉथिक नॉवेल था। इसको दूसरे नाम से भी जानते हैं द रोसी क्रूशियन। क्या नाम है साहब? The Rosicrucian. और इसी वर्ष 1811 में इन्होंने एक पैम्पलेट लिखी, नाम था नेसेसिटी ऑफ एथीज्म। ये नाम विशेष याद रखना, मैं क्वेश्चन दूंगा आपको, आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन शैली साहब के उनकी इसी पैम्पलेट से पूछे जाते हैं, the necessity of atheism. इसका बड़ा घातक परिणाम इनके लिए हुआ जब इनकी ये छपी। On his refusal to repudiate the authorship of the pamphlet he was expelled. He was expelled By Dean George Rowley from Oxford on 25 March 1811 along with his friend Hogg. 25 March 1811, George Rowley, Rowley नाम याद रखिएगा, और इनके मित्र थे friend Hogg. He was expelled. तो क्या हुआ जब इन्होंने नेसेसिटी ऑफ एथीज्म नामक पैम्पलेट लिखी और इनसे ये कहा गया कि साहब आप ऑथरशिप में से अपना नाम हटा लीजिए, लेकिन जब इन्होंने ऑथरशिप से नाम हटाने से इनकार कर दिया तो उस समय ऑक्सफोर्ड के जो डीन थे, इनका नाम था जॉर्ज रॉले, उन्होंने 25 मार्च 1811 को शैली साहब को ऑक्सफोर्ड कॉलेज से बर्खास्त कर दिया। तो आप विशेष ध्यान रखें, एक क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है कि who was the, who was the English poet या reputed English poet who expelled from the University of Oxford? The answer is P.B.Shelley. इस प्रकार से भी पूछा जाता है why P.B.Shelley was expelled from the University of Oxford, तो कारण है उनका the necessity of atheism इन्होंने लिखा और उसके ऑथरशिप को, अ, रेप्यूडिएट करने से मन-, इनकार कर दिया, इस कारण से इन्हें यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड से निकाल दिया गया था। Now the next one is 4 months after being expelled, यानी कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से एक्सपेल्ड करने के 4 महीने के बाद on 28 August 1811 the 19 year old Shelley eloped to Scotland with the 16 year old Harriet Bestbrook. यानी कि जब इनको ऑक्सफोर्ड कॉलेज, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से निकाल दिया गया तो उसके मात्र 4 महीने के बाद 28 अगस्त 1811 को जब इनकी उम्र 19 वर्ष की थी तो शैली साहब एक 16 वर्ष की लड़की जिसका नाम था हैरियट बेस्टब्रूक, उसको अपने साथ भगाकर कहाँ ले गए? स्कॉटलैंड। कहाँ ले गए साहब? स्कॉटलैंड जो है वो ये चले गए। किसके साथ? उन्होंने कहा हैरियट, हैरियट बेस्टब्रूक के साथ ये कहाँ चले गए साहब? स्कॉटलैंड। इनकी उम्र उस समय कितनी थी? 19 वर्ष, और हैरियट की उम्र उस समय कितनी थी? मात्र 16 वर्ष। आगे देखिए अगला point. In 1813 he self published the long poem Queen Mab. In 1813 he self published the long poem Queen Mab. The poem is an allegory for political ideal, ideals, sorry. 1813 में इन्होंने एक अपनी लॉन्ग पोएम का स्वयं प्रकाशन किया, नाम था क्वीन मैब, जो कि इनके राजनीतिक आदर्शों को व्यक्त करने के लिए एक एलेगोरिकल पोएम है। तो भाई नाम ध्यान रखना क्वीन मैब, इसमें से भी क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। और कब इसका पब्लिकेशन हुआ? 1813 में। किसने पब्लिश किया? तो शैली साहब ने इसको स्वयं पब्लिश किया था। Next point, In 1814 he visited the home of the anarchist political philosopher William Godwin. 1814 में ये एक एनार्चिस्ट पॉलिटिकल फिलोसफर थे जिनका नाम था विलियम गॉडविन, उनके यहाँ गए। हुज आइडियाज ही एडमायर्ड। आप कह सकते हैं कि विलियम गॉडविन वे इंसान थे जिनके विचारों की बड़ी प्रशंसा किया करते थे शैली साहब। There he met Godwin 16 years old daughter Mary, और यहाँ उनकी मुलाकात जो, जो है वह गॉडविन साहब की 16 वर्ष की पुत्री मैरी से होती है। Though Harriet was expecting their second child, he and Mary fell in love. उस समय इनकी पहली पत्नी हैरियट जो थी, हैरियट वेस्टब्रुक, वह दूसरी बार प्रेग्नेंट थी, लेकिन उसके बावजूद भी ये और मैरी जो थे वो एक दूसरे से प्रेम करने लगे। ठीक है साहब, ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन मैं आपको दूँगा इसी से कनेक्टेड, विलियम गॉडविन से कनेक्टेड मैं अभी आपको बता दे रहा हूं, तो आप ध्यान रखिएगा। मैं, अ, विलियम गॉडविन कौन है? एक पॉलिटिकल फिलोसफर थे, साथ ही साथ मैरी गॉडविन के पिता थे, जिनकी लड़की 16 वर्ष की गॉड, मैरी गॉडविन, और उससे, अ, क्या हुआ, प्रेम करने लगे दोनों एक दूसरे से, शैली और Mary Godwin. Now the next point is, in July 1814 he and Mary Godwin elope to Europe. 1814 में जुलाई के महीने में मैरी गॉडविन के साथ ये कहाँ भाग गए साहब? चले गए यूरोप के टूर पर, और अकेले नहीं गए, accompanied by Godwin's step sister Claire Clairmont. कौन इनके साथ था? शैली साहब, मैरी गॉडविन और मैरी गॉडविन की स्टेप सिस्टर जिसका नाम था क्लेयर चेयरमोंट, उसके साथ। They spend six week touring the continent, और यूरोप के इस टूर पर इन्होंने लगभग 6 वीक्स बिताए, और इस पर इन्होंने एक पोएम भी लिखी है, एक वर्क भी लिखा है, जो कि मैं आपको जब वर्क्स इनके बताऊंगा तब मैं इसके बारे में आपको विस्तार से बताऊंगा। Now the next point is, जो कि एक दुखद पॉइंट है इनकी लाइफ का, on 10 December 1816 the body of Shelley, the body of Shelley's strangled wife Harriet was found in an found in an advanced state of pregnancy drowned in the Serpentine in Hyde Park, London. भैया 10 दिसंबर 1816 को शैली साहब की फर्स्ट वाइफ जिनका नाम था हैरियट वेस्टब्रुक, वह मैच्योर प्रेगनेंसी की स्थिति में उनकी बॉडी जो है वो हाइड पार्क लंदन के सरपेंटाइन में मिलती है, यानी कि उन्होंने आत्महत्या कर ली पानी में कूदकर। किसने साहब? इनकी फर्स्ट वाइफ हैरियट वेस्टब्रुक ने। और कब बॉडी मिली उनकी? ऑन 10 दिसंबर 1816, और उस समय वो क्या थी बेटा? प्रेग्नेंट थी। Now the next question है, now the next, uh, thing is, ऑन 13 दिसंबर 1816, 30 दिसंबर 1816 को, barely 3 weeks after Harriet's body was recovered, Harriet के बॉडी को मिलने के लगभग 3 ब-, अ, हफ्तों के बाद Shelley and Mary Godwin were married. देखिए कब मिली थी डेड बॉडी साहब? डेड बॉडी मिली थी 10 दिसंबर 1816 को, ठीक है ना। और 13 दिसंबर 1816 को इन्होंने हैरियट, मतलब हैरियट की मृत्यु के बाद शैली और मैरी जो थे इन्होंने क्या किया साहब, विवाह कर लिया, ठीक है ना, मैरी गॉडविन के साथ विवाह कर लिया। और उसके बाद इनका दुखद अंत बेटा होता है जब ये अपने मित्र के साथ, अ, टूर पर गए थे और जब ये लौट रहे थे तो 8 जुलाई 1822 को गल्फ ऑफ स्पेजिया में एक तूफान आया, उसमें इनकी नाव जो थी, बोट जो थी वो पलट गई और उसमें इनकी डेथ हो गई। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं शैली साहब के जीवन के, जिनको आप विशेष करके लिख लीजिए, ध्यान कर लीजिए, नोट्स बना लीजिए। और इनके वर्क्स के बारे में अब मैं इसके बाद जो वीडियो दूँगा उसमें शैली साहब के सभी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं उनसे आपका परिचय कराऊँगा। मुझे आशा है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। और यदि अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल और सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएँ। Thanks for watching.